हेलो दोस्तों, हम इस वीडियो में पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ हाईकोर्ट में पियोन भर्ती 2024 के लिए जीके जीएस मैथमेटिक्स के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। साथ ही साथ आपको वीडियो के एंड में मैं आपको एग्जाम डेट को और एडमिट कार्ड को लेकर एक अच्छी अपडेट बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? आप सभी बताएंगे कमेंट में। तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाते हैं 21 जून को। इस क्वेश्चन का सही जवाब है बी ऑप्शन। दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ पर है? यह है हैदराबाद में। तो सही जवाब है इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तीसरा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का सभी आंसर करें, सॉल्व करने की कोशिश करें अपने से। एक हेलमेट को 10% के प्रॉफिट पर सोलह सौ पचास रुपये में बेचा जाता है। यदि विक्रय मूल्य इक्कीस सौ रुपये है तो लाभ प्रतिशत कितना होगा? तो लाभ प्रतिशत पूछा है कितना होगा। तो इसमें बोला है सोलह सौ पचास रुपये में बेचा जाता है, यदि विक्रय मूल्य इक्कीस सौ होता तो लाभ परसेंटेज और कितना होता। देखो, जब सोलह सौ पचास रुपये में बेचा जा रहा है कोई भी चीज़ तो दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। अगर हमको इक्कीस सौ रुपये में से बेचें तो और कितना प्रॉफिट हो जाएगा, मतलब बढ़ के। तो हमें पता है कि दस परसेंट से तो अधिक होगा, तो सभी वैल्यू दस परसेंट से अधिक हैं। तो हम देखेंगे इसका पहले हम सीपी निकालना पड़ेगा। सीपी निकालेंगे तभी हम कंपेरिजन कर पाएंगे कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस में। तो हम देखेंगे ये दस परसेंट का मतलब होता है सौ की चीज़ को एक सौ दस रुपये में बेचना, या फिर आप जीरो से जीरो मतलब सिंपल कर सकते हैं इसे दस से ग्यारह में बेचना, ठीक है। तो ये ग्यारह यूनिट की वैल्यू है सोलह सौ पचास। हमको दस यूनिट की वैल्यू चाहिए पहले। इसे हम सॉल्व कर सकते हैं सोलह सौ पचास बटे ग्यारह और दस यूनिट की वैल्यू निकाल लेंगे। तो कैसे करेंगे, ग्यारह से काटेंगे, ग्यारह एक ग्यारह और पाँच ग्यारह पन्ना पचपन, ये डेढ़ सौ बार कट गया और डेढ़ सौ मल्टीप्लाई दस करेंगे तो पंद्रह सौ रुपये इसका कॉस्ट प्राइस आ गया, सीपी आ गया, ठीक है। अब हमें पता है कि पंद्रह सौ की चीज़ को इक्कीस सौ रुपये में अगर बेचा जाए तो प्रॉफिट कितना होगा। तो पंद्रह सौ माइनस इक्कीस सौ करेंगे तो कितना होगा, छः सौ रुपये। छः सौ रुपये का डायरेक्ट प्रॉफिट हो रहा है। अभी हमें परसेंटेज में पूछा है तो पंद्रह सौ पर छः सौ का परसेंट मतलब प्रॉफिट हो रहा है, तो हंड्रेड हंड्रेड पर कितना होगा। तो हम देखेंगे दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर देंगे नीचे और पंद्रह से काटेंगे मतलब छः सौ को तो चालीस, तो चालीस परसेंट का टोटल पर प्रॉफिट हो गया उसे। कितना हो गया, चालीस परसेंट का। तो जो कि करेक्ट आंसर है सेकंड ऑप्शन में। अच्छा क्वेश्चन है, इस तरीके से सॉल्व करना था।
चौथे क्वेश्चन को देखेंगे सभी, रेणुका झील कहाँ पर स्थित है? तो रेणुका झील कहाँ पर है, किस राज्य में है, सभी आंसर करें। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में है रेणुका झील। अच्छा, आपको मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, राजसमंद झील कहाँ पर है? आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दें। राजसमंद झील किस राज्य में है? सभी आंसर कमेंट बॉक्स में देंगे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, डायना मंदिर हेतु प्रसिद्ध स्थान कहाँ पर है? तो कौन सा है प्रसिद्ध स्थान डायना मंदिर के लिए? वो है बेथलहम। कहाँ पर है? बेथलहम में। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। छठवें क्वेश्चन का आंसर करेंगे सभी। दो संख्याओं के घनों का अंतर नौ सौ निन्यानवे है, संख्याएं चार अनुपात तीन के अनुपात में है, छोटी संख्या का वर्ग कितना है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, किस तरीके से करना है। ये चार अनुपात तीन है, ध्यान दीजिएगा। तो चार अनुपात तीन का मतलब इसमें बोला है इनके घनों का अंतर। अगर हम दोनों संख्या हैं चार, एक है चार एक है तीन के अनुपात में। अब देखो हम चार का क्यू करते हैं, मतलब घन करते हैं तो चौंसठ होता है। अगर तीन का क्यू करते हैं तो सत्ताईस होता है। इन दोनों का अंतर पूछ रहा है, अंतर मतलब कितना होगा? चौंसठ माइनस सत्ताईस करेंगे तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा आपका सैंतीस। अब ये सैंतीस यूनिट की वैल्यू है नौ सौ निन्यानवे, खुद क्वेश्चन ने बोला है। तो आपको छोटी संख्या चाहिए, छोटी संख्या कितनी? तीन। तो तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये नौ सौ निन्यानवे है, जो ये है कितने की? सैंतीस यूनिट की वैल्यू। और हमें चाहिए कितने यूनिट की वैल्यू? तीन यूनिट की वैल्यू। अब सिंपल है, अब इसे आसानी से काट सकते हो आप। तो सैंतीस से काटेंगे तो ये ट्वेंटी सेवन बार कटेगा और ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाई तीन करेंगे तो एटी वन। एटी वन इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा, जो कि आपको सेकंड ऑप्शन में करेक्ट आंसर दे रखा है। इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखेंगे। सातवां क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सभी सॉल्व करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और मैं आपको बता दूं, हमारे सभी प्रैक्टिस सेट अगर आपने नहीं देखे हैं, इसका लिंक आपको इसी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। डायरेक्ट प्ले लिस्ट से देख सकते हैं उन वीडियो को, और एक ही प्ले लिस्ट में सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो सभी वन बाई वन एग्जाम से पहले ज़रूर देखें। और मैं आपको एग्जाम के बारे में, आपका एग्जाम कब होगा इस वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। भारत में सबसे कम उम्र की पहली कश्मीरी महिला पायलट कौन है? तो कश्मीरी महिला पायलट कौन है? तो वो है आयशा अजीज। सही जवाब है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन।
आठवें क्वेश्चन को देखेंगे, नींद का अध्ययन कहलाता है। तो नींद का अध्ययन क्या कहलाता है? नींद का अध्ययन कहलाता है हिप्नोलॉजी। क्या कहलाता है? हिप्नोलॉजी कहलाता है नींद का अध्ययन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नौवां क्वेश्चन है और मैथ का क्वेश्चन है, सभी सॉल्व करें अपने से। किसी वस्तु को पाँच सौ रुपये में बेचा गया, यदि विक्रय मूल्य दस परसेंट कम रहता तो लाभ साढ़े बारह परसेंट का होता। वस्तु का लागत मूल्य कितना है? कॉस्ट प्राइस पूछा है हमसे। बहुत ही वेरी सिंपल क्वेश्चन है, किस तरीके से करना है चलिए देखते हैं। तो इसमें बोला है कि मान लीजिए पाँच सौ रुपये में बेचा गया, ठीक है, और इसमें अगर दस परसेंट कम रहता क्या होता, विक्रय मूल्य दस परसेंट कम होता तो प्रॉफिट का क्या होता, प्रॉफिट साढ़े बारह परसेंट का होता। तो वस्तु का लागत मूल्य कितना है, मतलब सीपी कॉस्ट प्राइस पूछा है हमसे। अब ये किस तरीके से करना है हमको देखना है इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सॉल्व करेंगे इसे। तो इसमें देखो बोला गया है ये जो 500 है इसमें बोला गया है कि 10 परसेंट कम रहता है ये, तो कितना प्रॉफिट होता है साढ़े बारह परसेंट का। और साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बट्टे आठ, आठ पे मतलब कितने का प्रॉफिट, नौ का। तो ये नौ यूनिट की वैल्यू देखेंगे हम। देखो किस तरह, पहले दस परसेंट इसका निकाल लो, दस परसेंट निकालेंगे जैसे ही तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर लो, तो ये हो जाएगा आपका दस परसेंट पचास होता है। अब पचास माइनस कर दें इसमें से पाँच सौ में तो चार सौ पचास, इसमें बोला है चार सौ पचास होता है ये, ठीक है, चार सौ पचास होता तो ये साढ़े बारह परसेंट का प्रॉफिट होता। साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू एक बट्टे आठ, आठ पे एक का लाभ होता प्रॉफिट, तो मतलब नौ का होता। ये नौ यूनिट की वैल्यू है, ये चार सौ पचास। हमको पूछा है वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, क्रय मूल्य हमने माना है आठ, अगर वस्तु आठ की है तो नौ का मतलब एक का लाभ लेके नौ की बेची जा रही है, मतलब तो आठ का आठ यूनिट की वैल्यू चाहिए हमें, कॉस्ट प्राइस चाहिए ना, तो नौ से काटेंगे नौ पूरे पैंतालीस पचास, और पचास मल्टीप्लाई आठ करेंगे पाँच अट्ठे चालीस, चार सौ रुपये। तो उसका कॉस्ट प्राइस चार सौ था, जो कि ओरिजिनल प्राइस था उसका चार सौ रुपये। करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन इसका राइट आंसर है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस तरीके से क्वेश्चन को करना था। ऐसे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, यही कहीं ना कहीं आपको स्कोर करने में मदद करेंगे। ऊँटों का प्रसिद्ध त्यौहार, सॉरी ऊँटों का प्रसिद्ध व्यापार किस वार्षिक मेले का हिस्सा है? बताओ किस वार्षिक मेले का हिस्सा है ये? तो यह है पुष्कर मेला। करेक्ट आंसर है डी ऑप्शन। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन है, स्वतंत्रता की प्रतिमा स्टैचू ऑफ लिबर्टी कहाँ पर स्थित है? तो स्टैचू ऑफ लिबर्टी कहाँ पर है? यह है न्यूयॉर्क अमेरिका में। कहाँ पर है? न्यूयॉर्क अमेरिका में है। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। बारहवां क्वेश्चन है, ए और बी मिलकर किसी कार्य को 21 दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि ए कार्य करने में 42 दिन लेता है तो बी को उसी कार्य को कर, अकेले पूरा करने में कितने दिन लगेंगे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
ए पी, ए प्लस बी मिलकर दोनों 21 दिन में कर रहे हैं काम को, और ये अकेला कर रहा है उसे 42 दिन में। कितने में? 42 दिन में। अब इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे तो 42 आ जाएगा, और 21 से काटेंगे 42 को तो दो बार कट जाएगा, और 42 से काटेंगे 42 को तो एक बार। तो हमें पता है उसने पूछा है बी अकेले उस कार्य को कितने दिन में करेगा। अगर हम बी का कार्य निकालें तो ए प्लस बी में से ए, ए का कटा देते हैं एफिशिएंसी, तो दो में से एक को घटाएंगे तो एक आएगा। अब एक की एफिशिएंसी से करेगा बी, और कितना काम है टोटल 42। अब 42 काम को एक, एक की एफिशिएंसी करने पर एक से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा 42। 42 दिन में करेगा पूरा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा ऑप्शन, क्योंकि 42 को एक से डिवाइड करने पर 42 ही आता है ना। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन। इस तरीके से क्वेश्चन को करना था, अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान की राष्ट्रीय पोशाक कौन सी है? तो जापान की राष्ट्रीय पोशाक है किमीनो। कौन सी? किमीनो है। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन को आंसर देखेंगे क्या है। फोर्टीन क्वेश्चन है, छः पेंसिल का मूल्य तीस रुपये और बारह कलमों का मूल्य एक सौ बीस रुपये है। पचास पेंसिल और पचास कलमों का औसत मूल्य कितना है? वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन है और किस तरीके से करना है सभी सॉल्व करें। देखो इसमें क्या बोला है, छः पेंसिल का मूल्य है तीस रुपये, तो एक पेंसिल का कितना हो गया पाँच रुपये। इस तरीके से हम एक एक का निकाल देंगे, ठीक है। एक पेंसिल का पाँच रुपये, और अगर बारह कलमों का मूल्य दे रखा है एक सौ बीस रुपये, तो एक कलम का मूल्य कितना हो गया, ये हो गया आपका दस रुपये, ठीक है। अब हमें पता चल गया कि इनका पाँच रुपये एक मतलब एक का है और एक का दस रुपये है, ठीक है। तो हम देखेंगे इसमें पचास पेंसिल का कितना हो जाएगा, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे दो सौ पचास हो जाएगा, और पचास कलमों का कितना हो जाएगा, दस से मल्टीप्लाई कर देंगे पाँच सौ। अब देखो ये हो गया, अब इन्हें जोड़ देंगे दोनों को, क्योंकि औसत मूल्य पूछा है तो दोनों को जोड़ना पड़ेगा, तो ढाई सौ, पाँच सौ, सात, साढ़े सात सौ, ठीक है। अब साढ़े सात सौ आ गया। अब इसमें बोला है औसत, तो देखो जितनी मतलब टोटल योग बट्टे टोटल संख्या, यही तो होता है। तो पचास और पचास कितना हुआ सौ, सौ से डिवाइड कर दो, वेरी सिंपल। तो जीरो से जीरो कैंसिल और एक जीरो से एक दशमलव आ जाएगा, तो सेवन पॉइंट फाइव इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा, जो कि किस ऑप्शन में है, सेकंड ऑप्शन में। इस तरीके से क्वेश्चन को करना था, वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन था। आशा करता हूँ समझ में आया होगा आप सभी को। अब मैं आपको एग्जाम डेट को लेकर इन्फॉर्मेशन दे दूँ, उससे पहले आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को सभी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए मैं आपको एग्ज़ाम डेट को लेकर बता देता हूँ कि एग्ज़ाम डेट का क्या है कि आपका नवंबर में एग्ज़ाम होगा। तो आप कुछ स्टूडेंट आप में से बोल रहे हैं कि नवंबर के लास्ट में होगा, तो बात तो वही निकल के आती है। आपको तैयारी करके रखनी चाहिए क्योंकि अब नवंबर ही तो स्टार्ट होने वाला है, तो अब आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है, तैयारी में लग जाएं। मैं आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ क्योंकि बहुत से स्टूडेंट अभी भी तैयारी स्टार्ट नहीं किए हैं।
तो आप ना तैयारी में लग जाइए अगर आपको इस एग्ज़ाम को क्रैक करना है, मतलब फाइनली सिलेक्शन लेना है इसमें, तो तैयारी में लग जाएं क्योंकि समय नहीं है अब बिल्कुल भी। और एडमिट कार्ड ना आपका एक हफ्ता के अंदर में आपका एडमिट कार्ड देखने को मिलेगा आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा एडमिट कार्ड, ये ध्यान दीजिएगा, तैयारी में लग जाइए। तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video.